नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूं कि सभी शानदार और बिल्कुल ज़बरदस्त होंगे। देखो, एमटीएस का बहुत लोगों का एग्ज़ाम हो चुका है, चौदह तारीख तक नवंबर में एग्ज़ाम अभी है, बहुत लोगों का एग्ज़ाम बाकी भी होगा। देखो क्या है कि बहुत सारे बच्चों के दिमाग में अभी भी बहुत तरह के क्वेश्चन चल रहे हैं। ऐसे संतावन लाख लड़कों ने फॉर्म को भर रखा है, लेकिन अभी भी जो एग्ज़ाम दे के आ रहे हैं उनका क्वेश्चन यही रह रहा है कि कितना क्वेश्चन सही करने पे हमारा Selection होगा। तो थोड़ा सा इसके बारे में बात करेंगे। पिछला डाटा भी जो है हम लोग लेंगे कि पिछली बार जो है क्या कट ऑफ देखने को मिली थी और कितना एक सेफ मान के आप लोग चल सकते हो। उसके बाद से एक और कंफ्यूजन रह रहा कि हमारा एमटीएस में कैसे Selection होगा, हवलदार में कैसे Selection होगा। तो इसके बारे में तो खैर मैंने डिटेल्ड में पहले ही बता रखा है, जो भी बच्चे हुए वीडियो को देखे होंगे उनका सारा डाउट्स क्लियर हो गया होगा। मैंने जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड भी बातें किया है, एमटीएस का क्या है, हवलदार का क्या है, तो सब कुछ मैंने बात कर रखा है। अभी सबसे बड़ा ये कंफ्यूजन जो चल रहा है, पहले मैं इसको क्लियर कर दूं कि देखो एमटीएस और हवलदार ये दोनों का जो है अलग अलग ये वैकेंसी नहीं है, दोनों एक ही है, लेकिन दोनों का Selection प्रोसेस अलग है। अब एमटीएस मल्टीटास्किंग, इसमें आप एग्जाम देते हो, डायरेक्ट आपकी फाइनल मेरिट बनती है, आप फाइनल मेरिट के लिए शॉर्टलिस्टेड हो गए। जैसे आप एग्जाम दे के आ गए होगे या एग्जाम आपका होने वाला होगा, एग्जाम देने के बाद एकदम सो जाओ जाके, डायरेक्ट आप शॉर्टलिस्टेड हो गए फाइनल मेरिट के लिए, मतलब आपको बुलाया जाएगा डीवी के लिए, ठीक। लेकिन यदि आप हवलदार में Selection होता है आपका, तो आपको सेलेक्ट किया जाएगा फॉर फिजिकल, फॉर मेडिकल, ठीक, ये दो चीजें हैं। इसके बाद एक और लोगों का प्रॉब्लम ये देखने को मिल रहा है कि कुछ लोग एमटीएस हवलदार दोनों भरे हैं, तो जो एमटीएस हवलदार दोनों भरे हैं उनका दोनों में रिजल्ट होगा। अगर आप कट ऑफ पार कर लेते हो एमटीएस का तो आप फाइनल मेरिट के लिए शॉर्टलिस्टेड हो गए, ठीक। अगर आप कट ऑफ पार कर लेते हो हवलदार का तो हवलदार में भी सिलेक्ट हो जाओगे नेक्स्ट स्टेप के लिए, मतलब फिजिकल के लिए। फिर फिजिकल मेडिकल आप पास हो जाते हो तो फिर वहां भी आपका रिजल्ट हो जाएगा, मतलब हवलदार में भी आपका रिजल्ट हो गया, अब एमटीएस में भी आपका रिजल्ट हो गया। तो चॉइस इज योर्स हो जाएगा कौन आप सिलेक्ट करते हो। एमटीएस भरे हैं या सिर्फ हवलदार भरे हैं, उनका थोड़ा सा एक एक चीज़ों में Selection होगा, लेकिन मोस्टली लोगों ने जो है एमटीएस हवलदार दोनों को चूज कर रखा है जिनका हाइट वगैरह है। तो सबसे बड़ी डाउट्स जो थी खत्म हो गई। थोड़ा सा कट ऑफ के बारे में बात करते हैं। तो कट ऑफ के लिए तीन चार चीजें वेरी करती है। एमटीएस के लिए अलग कट ऑफ आएगा, हवलदार के लिए अलग कट ऑफ आएगा। एमटीएस में जो है एज ग्रुप वाइज देखा जाता है। अब अठारह से पच्चीस इन लोगों का अलग कट ऑफ आता है, अठारह से सत्ताईस इन लोगों का अलग कट ऑफ आएगा, ठीक है। हवलदार के लिए भी यही चीज़ देखने को मिलता है, जिनका एज थोड़ा सा ज़्यादा है उनका अलग कट ऑफ, मतलब एज ग्रुप के अनुसार कट ऑफ देखने को मिलता है। उसके बाद से जो है हर स्टेट का अलग अलग कट ऑफ रहता है। तो ये तीन चार चीज़ें वेरी करती है कट ऑफ में। अब हम बात करते हैं एमटीएस का कट ऑफ जो दो हज़ार तेईस में आई थी वैकेंसी उसका, और 18 से 25 एज ग्रुप वालों का। अब बात करें ऑल इंडिया पे, यूआर का कट ऑफ जो था एक सौ सैंतालीस था। अब क्या है कि बहुत स्टेट में हर तरह की वैकेंसी नहीं है, कहीं पे एमटीएस की वैकेंसी है, कहीं पे हवलदार की वैकेंसी है, कहीं पे दोनों की वैकेंसी है, कहीं पे जनरल की है तो ईडब्ल्यूएस की नहीं है, कहीं पे जनरल ईडब्ल्यूएस के है तो है तो एससी एसटी की नहीं है। ये भी इस तरह से देखने को मिल रहा है, मतलब हर कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी नहीं है। तो इस तरह से अगर हम बात करें तो देखो 2023 में 18 से 25 एज ग्रुप वाले एमटीएस का कट ऑफ, बिहार का बात करें तो ओबीसी का कट ऑफ था एक सौ बावन और जो है आपका इसमें कोई कैटेगरी में जो है आपका वैकेंसी नहीं था। दिल्ली की बात करें तो यूआर का कट ऑफ था 135, एससी का कट ऑफ था 131, एसटी का कट ऑफ था 127, ओबीसी का कट ऑफ था 134 और ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ था 132 और ईएमएस का कट ऑफ था 104। अब देख सकते हो कि ओबीसी, यूआर, ईडब्ल्यूएस, अब यूआर 135, ओबीसी 134 और ईडब्ल्यूएस 132, मतलब 130 से 135 के बीच में तीनों कैटेगरी है। अगर इससे और आगे बढ़े तो हरियाणा का लेते हैं। हरियाणा यूआर 142, एसटी 145, एससी का वैकेंसी नहीं था वहाँ पे, ओबीसी का भी वैकेंसी नहीं था, ईडब्ल्यूएस था 137, ठीक। वहीं केरला की बात करें तो केरला यूआर 137, इस तरह से कट ऑफ देखने को मिला था। मध्य प्रदेश की बात करें तो यूआर 140, एससी 135, एसटी 132, ओबीसी 139 और ईडब्ल्यूएस वगैरह में वैकेंसी नहीं थे। अब मध्य प्रदेश में देख लो आपका 140 कट ऑफ चला गया था। तो इस तरह से जो है कट ऑफ देखने को, वेस्ट बंगाल की बात करें तो 138 यूआर का, एसटी का भी 138, एससी का भी 138 और जो है ओबीसी का मात्र 134 से गया था और ईडब्ल्यूएस का 133। अब देख सकते हो वेस्ट बंगाल में जो है कट ऑफ आपको जो है एससी और एसटी का काफ़ी ज़्यादा गया था ओबीसी से और ईडब्ल्यूएस से। तो इस तरह से जो है कट ऑफ देखने को मिलता है। अब 18 से 27 एज ग्रुप वालों की बात करें तो इनका भी जो है सेम उसी तरह से चीज़ें देखने को मिला है। अब हवलदार के लिए बात करें, जो हवलदार के लिए शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, तो हवलदार के लिए जैसे कि लखनऊ यूआर से थे, वे जो है एक सौ सैंतीस नंबर लाए थे, उनका Selection हुआ था। अगर दिल्ली से बात करें तो एक नंबर लाए थे, उनका Selection हुआ था। अब सोचो पचहत्तर दूना डेढ़ सौ का पेपर है और डेढ़ सौ डेढ़ सौ से भी ज़्यादा एक सौ तिरसठ नंबर लाने पे Selection हुआ था। तो मतलब कि एक परसेंटाइल और नॉर्मलाइज मार्क्स आपको बताया जा रहा। तो ये आपका इस तरह से कट ऑफ देखने को मिल रहा। अगर आप गूगल पे सर्च मारिएगा तो आपका सारा डाटा मिल जाएगा। दो हज़ार सत्रह, अठारह, बीस, तेईस सबका जो है एमटीएस हवलदार, मतलब एमटीएस का तो खैर लास्ट एक टाइम वैकेंसी आई, फिर उसके बाद से जो है इस टाइम वैकेंसी देखने को मिल रही है। तो अभी अभी दूसरी हवलदार के लिए वैकेंसी आई रही है, नहीं तो पहले जो है एमटीएस की सिर्फ वैकेंसी आई थी। मतलब कि हवलदार Post अभी हाल फिलहाल में इंट्रोड्यूस किया गया है, ठीक है। तो कट ऑफ आप आराम से जाके देख सकते हो, पूरा जो है आपको मिल जाएगा देखने को। तो जो भी छोटी बड़ी चीज़ें थी मैंने आपको बताने की कोशिश किया। अब एक एवरेज बात करें कि आपको कितना क्वेश्चन सही करना होगा या कितना क्वेश्चन आपने सही किया है, तो आप श्योर मान के चल सकते हो। तो देखो, सबसे पहले तो आपको नॉर्मलाइजेशन में काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। नॉर्मलाइजेशन में समझ लो कि 10 10 15 15 20 20 नंबर तक बढ़ते हैं। तो ऐसे तो आपका डेढ़ सौ, जो सेशन टू आपका पेपर है डेढ़ सौ नंबर का है, आपसे जो है इंग्लिश और जीएस पूछा जा रहा है पच्चीस पच्चीस। तो इसी पे आपकी फाइनल मेरिट भी लगने वाली है और इसी पे जो है आपका सब कुछ देखा जाएगा कितना आप सही कर रहे हो कितना गलत कर रहे हो, ठीक। तो हम लोग एक सेफ डाटा के बारे में बात करें तो कम से कम आपको 35 क्वेश्चन और मैक्सिमम आप जो है 50 क्वेश्चन बनाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यदि आप मिनिमम 35 क्वेश्चन बनाते हो किसी भी कैटेगरी से हो, तो आप ये मान के चल सकते हो कि 99% आपका Selection हो जाएगा। मिनिमम मैं बात कर रहा हूं, अगर इससे कम जाएगा तो पॉसिबिलिटी कम होती जाएगी। और मैक्सिमम आप 40 बनाओ, 45 बनाओ, इवन 50 बना दो, जो कि संभव नहीं है, तब भी आपका Selection होगा। तो चाहे आप एमटीएस का फॉर्म भरे हो, चाहे हवलदार का भरे हो, चाहे आप दोनों के लिए भरे हो, दोनों के लिए कट ऑफ ये नहीं है कि आपको अलग-अलग देखने को मिलता है, दोनों का कट ऑफ लगभग सेम रहता है। अब थोड़ा सा इधर उधर वेरी करता है, जो कि मैंने बताया, स्टेट वाइज वेरी कर सकता है, एज वाइज वेरी कर सकता है, लेकिन यही आपका ओवरऑल जो है एक Safe score रहता है। तो 35 क्वेश्चन आप बनाए हो तो आप अपने आप को सेफ मान के चल सकते हो। जितने ऊपर जाओगे 36, 37, 38, 39, 40, 41, 50, आपकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा बढ़ती जाएगी। तो एक टारगेट यही रखना है, अगर आगामी समय में आपका एग्जाम है तो कम से कम हम 35 क्वेश्चन तो बनाए ही, मैक्सिमम 40 बनाते हो तो और ज़्यादा बढ़िया है। करता हूँ कि अब आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन क्यूरी नहीं होंगे, फिर भी कोई क्वेश्चन क्यूरी होगा तो कमेंट कर सकते हो। इसके साथ साथ कोई भी आपको प्रॉब्लम है, चाहे मेडिकल से रिलेटेड चाहे किसी भी तरह से, तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, डिस्क्रिप्शन बायो दोनों जगह जो है आपको लिंक मिल जाएगा।